Hello friends, welcome back to my channel. और Linked List की सीरीज़ में आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक टॉपिक, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, जो अगर आप प्रैक्टिस करते हैं Linked List के प्रोग्राम में तो आपकी जो Linked List को लेकर के जो प्रोग्रामिंग स्किल्स हैं, जो लॉजिक हैं, वो बहुत ही ज़्यादा बेटर और बहुत ही ज़्यादा क्लियर हो जाते हैं। और वो टॉपिक है reverse a linked list, reverse a single linked list. Double linked list के केस में reversal इतना प्रॉब्लमेटिक नहीं है, बट सिंगल Linked List के केस में थोड़ी सी मेहनत आपको करनी पड़ती है। हालांकि लॉजिक बड़ा ही सिंपल है और मैं यहाँ पर जिस तरीके से इसको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ वो मेरा अपना मेथड है, जिस तरीके से हम इसको कर सकते हैं। हो सकता है कि सेम चीज़ और जगहों पे भी अप्लाई की गई हो, it's not like कि ये मेरा मेथड है। मुझे जो चीज़ सही लगी कि हाँ इस तरीके से हम इसको कर सकते हैं, वो मैंने यहाँ पर समझाने की कोशिश की है। सो, आइए देखते हैं कि रिवर्स कैसे कर सकते हैं एक Linked List को। उसके बारे में हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से हम एक reversal of a single linked list किस तरीके से किया जा सकता है। लेकिन उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल पर जाइए, Varteta Learning Platform पे, और वहां पर बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हैं आपके लिए। I can show you. आप Varteta Learning Platform पे, जैसे मैं अभी इस पे लॉगिन कर देता हूँ and I will show you my channel, and आप वहाँ जाइए और इस चैनल को लाइक कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और उसके बाद आप यहाँ पर बहुत सी प्लेलिस्ट देख सकते हैं जो आपके बहुत ही ज़्यादा काम की हैं, राइट। लाइक uh, अगर मैं आपको दिखाऊं, so let me just open my channel and you will be able to see, यहाँ पे आपको प्लेलिस्ट दिखाई देंगी और इन प्लेलिस्ट में आपको बहुत सी प्लेलिस्ट जो आपके काम की हो सकती हैं, like this one is data structure, C plus plus के लिए, C plus plus tips and tricks, standard template library पे भी है, रिएक्ट जेएस पर भी है, एंगुलर जेएस पे भी कुछ वीडियोस हैं। They all will be continuing later on. सब पे हम थोड़ी थोड़ी चीज़ें डाल चुके हैं और कंटिन्यूअसली हम कुछ ना कुछ नए वीडियोस हर एक प्लेलिस्ट में ऐड करते जाते हैं जो आपको ऑब्वियसली बड़े ही काम में आएंगी। और सबसे बड़ी चीज़ आपको uh, जो मल्टी थ्रेडिंग और विंडोज़ प्रोग्रामिंग है विंडोज़ वी सी प्लस प्लस के थ्रू, उसके बारे में भी हमने यहाँ पर कुछ वीडियोस डाले हैं। And apart from that socket programming, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपके बड़े काम का हो सकता है। सो, यहाँ पर आप आकर के देख सकते हैं, पाइथन है, C plus plus fourteen and seventeen के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स हमने कवर किए हैं। So you can just subscribe my channel, you will find lot of things here. So please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो वीडियोस हैं लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और you will find a lot of things here. So आपके लिए अच्छा है। सो I think आपको सब्सक्राइब करना चाहिए। आप वीडियोस देखिए, पसंद कीजिए अगर आपको पसंद आते हैं तो, एंड प्लीज़ सब्सक्राइब it और एंजॉय कीजिए लर्निंग को। सो आइए देखते हैं रिवर्स कैसे कर सकते हैं एक सिंगल Linked List को। सो, सबसे पहले मैं एक सिंगल Linked List यहाँ पर बना लेता हूँ। How it looks like, it looks something like this. ये है आपका हेड जो पहला नोड होता है ये नेक्स्ट, ये उसका नेक्स्ट, देन इसका नेक्स्ट, देन इसका नेक्स्ट एंड देन इसका नेक्स्ट, राइट। सो यहाँ पर कुछ इस तरीके से है, राइट। आइए हम इन नोड्स को नंबर दे देते हैं, 1 2 3 4 5 and six. Six node is the last node, right. So हमें क्या करना है, रिवर्स करने का क्या मतलब है, रिवर्स करने पे लास्ट हमारा पहला हो जाए और ये इस तरीके से हो जाए कि 6 5 4 3 2 1, राइट, और पहली नोड लास्ट बन जाए, यानी हेड लास्ट बन जाए और लास्ट हेड बन जाए, राइट, और 1 के नेक्स्ट का ये नल हो जाए, जो हमारा पहला नोड है वो लास्ट बन जाए और उसके नेक्स्ट में नल हो। So something like this we have to do. तो हम क्या कर सकते हैं, अभी हमारी Linked List कुछ इस तरीके से है, 3 4 5 6, right, and then it is null. हम क्या कर सकते हैं कि 1 को यहां से उठाएं, राइट, और ये जो 6 है ना, इस 6 के आगे लगा दें सबसे पहले स्टेप में, राइट। इस 1 को उठाया, फर्स्ट नोड को उठाया, 6 के आगे लगा दिया, राइट, एंड 1 के नेक्स्ट में हमने नल कर दिया, राइट, विच मीन्स आपका जो लास्ट है उसके नेक्स्ट में आपने क्या डाला, 1 डाल दिया, 1 वाली जो नोड है वो डाल दी, और 1 वाली नोड के नेक्स्ट में हमने क्या डाल दिया, लास्ट का जो नेक्स्ट है उसको डाल दिया, ठीक है। लास्ट का नेक्स्ट क्या है, नल है। सो लास्ट का नेक्स्ट 1 के नेक्स्ट में लास्ट का नेक्स्ट डाला, पहले ये स्टेप होगा, उसके बाद ये दूसरा स्टेप होगा, ये सेकंड नंबर पे परफॉर्म करना है आपको। सबसे पहले 1 के नेक्स्ट में आपने नल डाल दिया, विच मींस 1 के नेक्स्ट में आपने लास्ट का नेक्स्ट डाल दिया, और उसके बाद लास्ट के नेक्स्ट में नेक्स्ट स्टेप ये होगा, लास्ट का next is equal to 1, जो भी यहां से आपने उठाया, राइट। अब इसके बाद क्या होगा, 1 तो यहां आ गया, this becomes something like this, 2 3 4 5 6 and 1 and now null, right. अब आपका फर्स्ट यहां पे आ गया, फर्स्ट को आप मूव कर दीजिए सेकंड पे। अब इस सेकंड के साथ भी वही कीजिए, सेम चीज, दोनों चीजें सेम। जो आपका लास्ट है वो यहां पे था, ये 6 वाला अभी भी लास्ट है, राइट, इसको लास्ट पे बना के रखिए, राइट, इस लास्ट को यहां पे बना के रखिए, लास्ट में लास्ट को अपडेट कर देंगे। सो अब क्या करेंगे, इस सेकंड को भी हम 6 और 2 के बीच में लाएंगे। So it will become something like this, 5 6 then 2 then 1 and then null, right. ये कैसे होगा, सेम स्टेप जो ऊपर किए थे ना दोनों, वही यहां पे करने हैं। करना क्या है, 2 था तो 2 के नेक्स्ट में आपने क्या डाल दिया, लास्ट का नेक्स्ट डाल दिया। लास्ट का नेक्स्ट क्या है, लास्ट अभी ये है, लास्ट का नेक्स्ट अभी ये 1 है, तो लास्ट का नेक्स्ट 1 हो गया, तो 2 के नेक्स्ट में 1 चला गया, और लास्ट के नेक्स्ट में क्या कर दिया, टू डाल दिया जो अभी आपने उठाया था, राइट। सो इस तरीके से हम आगे बढ़ते जाएँगे। तो लास्ट में जब हम पहुँचेंगे ना, तो अगले स्टेप में क्या होगा, अब ये थ्री हमारा फर्स्ट बन जाएगा, तो अब कुछ ऐसा होगा फोर फाइव सिक्स, then six के आगे सिक्स अभी भी लास्ट है, थ्री टू वन, कुछ ऐसी कंडीशन आ जाएगी। सेम लॉजिक से अगर आप ये लॉजिक रन कराते हैं, एग्जीक्यूट कराते हैं, तो इस बार थ्री के नेक्स्ट में थ्री आपने उठाया, थ्री के नेक्स्ट में आपने क्या डाला, लास्ट का नेक्स्ट, यानी लास्ट अभी भी इस पे है सिक्स पे, लास्ट को मेंटेन रखना है। लास्ट के नेक्स्ट में क्या किया आपने, थ्री डाल दिया जो इस बार उठाया आपने, और लास्ट के नेक्स्ट में आपने थ्री डाल दिया, लेकिन उससे पहले थ्री के नेक्स्ट में आपने क्या डाल दिया, लास्ट का नेक्स्ट। तो लास्ट का नेक्स्ट पिछले स्टेप में क्या था, टू था, तो थ्री के नेक्स्ट में टू चला गया, और सिक्स यानी कि जो लास्ट का नेक्स्ट है अब वो थ्री हो गया। अगले स्टेप में क्या होगा, फाइव सिक्स फोर आ जाएगा, थ्री टू वन ऐसे हो जाएगा, राइट, क्योंकि अब फर्स्ट ये हो गया था, ये वाला, राइट। उसके बाद लास्ट में क्या होगा, लास्ट में आकर के आप इस कंडीशन में आओगे सिक्स, और जो आपका फर्स्ट है ना और जो लास्ट है वो दोनों आके मिल जाएँगे, first is equal to last हो जाएँगे। लास्ट को आपने मेंटेन रखा है सिक्स पे ही, लेकिन जब आप फर्स्ट को आगे बढ़ाते जा रहे हो और उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर मेंटेन करते जा रहे हो लिस्ट को, तो एक टाइम ऐसा आएगा जब फर्स्ट लास्ट के बराबर हो जाएगा, बस यहीं पे आपको रुक जाना है, ठीक है। अब क्या होगा, six five four three two and one and null, आपको यहीं रुक जाना है, राइट। अब जो लास्ट है, लास्ट को आप इसे पॉइंट करा दीजिए, जब ये लूप आपका रुक जाए, जब आप सारा काम अब आप रोक देंगे, सिक्स पे आते ही फर्स्ट और लास्ट बराबर होते ही आप इसको रोक देंगे लूप को, और लास्ट को आप मेंटेन कर देंगे वन के लिए। One will be the last and six will be the first now. Six तो फर्स्ट पे आ ही गया, राइट। सो फर्स्ट और लास्ट दोनों मेंटेन हो गए, और इस तरीके से आपकी Linked List जो सिंगल Linked List है वो रिवर्स हो गई, राइट। आपके पास और भी तरीके हो सकते हैं इसको रिवर्स करने के, आप वो शेयर कर सकते हैं हमारे साथ, but this is the easiest algorithm I could think of, जो मैंने सोचा कि हाँ इस तरीके से किया जा सकता है। इससे भी ईजी हो सकती हैं चीजें, हो सकता है, लेकिन आप अगर आपके पास हैं तो वो जरूर शेयर कीजिए, because it's a learning platform, और यहाँ पर आप अपने कमेंट्स के माध्यम से यहाँ पर चीजें डाल सकते हैं या अपना कोड शेयर कर सकते हैं, राइट। सो आइए देखते हैं इसका कोड में इंप्लीमेंटेशन कैसे होगा, how to implement it in code. So मैंने पहले से ही यहाँ पर अपना फंक्शन लिख रखा है रिवर्स लिस्ट। सो आपने ये प्रोग्राम तो पहले से ही देखा होगा, मैं इसका पूरा का पूरा ऐड नोड और जो फंक्शंस हैं, दो फंक्शंस हैं मेन, एक तो नोड हम किस तरह से ऐड करेंगे हम अपनी Linked List में, और किस तरीके से पूरे की पूरी Linked List को हम ट्रावर्स कर सकते हैं, ये दोनों फंक्शंस मैं आपसे शेयर करूँगा ही करूँगा, और इनफैक्ट पूरा कोड शेयर करूँगा। और आपने देखा होगा कि पी फर्स्ट और पी लास्ट, अगर आप मेरे वीडियोस को पहले से ट्रैक कर रहे हैं तो आपने देखा होगा कि पी फर्स्ट और पी लास्ट में हमने मेंटेन किया हुआ है पहली और आखिरी नोड को।
तो ऐड नोड और ट्रावर्स, ये दो फंक्शंस मैं आपको शेयर करूंगा, और उसके अलावा इस प्रोग्राम के लिए जो इंपॉर्टेंट फंक्शन है जो हमने लिखा है वो है आपका, आ, ये वाला। Let me just come to that one, this is the one, reverse list, ये वाला जो फंक्शन है Reverse list. सो ये तीन फंक्शन अगर मैं आपसे शेयर करूंगा तो आप यहाँ पर इसका डेमो अपने आप देख सकते हैं, अपने कॉपी पेस्ट करके अपने आप उसे चला सकते हैं, right. So reverse linked list में मैंने क्या किया है, मैंने एक टेम्परेरी नोड ली है जिसको स्टार्टिंग में नल से पॉइंट करा दिया है, ठीक है। उसके अलावा node asterisk P new last, एक नया लास्ट एलिमेंट जो है वो क्या होगा, पी फर्स्ट, राइट, क्योंकि आपका नया लास्ट एलिमेंट क्या होगा, अब जब नया लास्ट होगा वो लास्ट ये बनेगा, जो पहला हेड था अब वो लास्ट बनेगा, इसलिए मैंने स्टार्टिंग में ही इसको क्या किया है, इसको मैंने स्टार्टिंग में ही पी न्यू लास्ट में सेव कर लिया है, राइट। अब मैंने यहाँ पर लूप चलाया है, कैसा लूप, जब तक कि पी फर्स्ट हमारा पी लास्ट तक ना पहुंच जाए, जब तक उसके बराबर ना हो जाए तब तक ये लूप चलेगा। अब मैंने क्या किया, पी टेम्प में पी फर्स्ट डाला है, राइट। मैंने एक टेम्परेरी वेरिएबल ले लिया, let me make it more clean, ठीक है। मान लीजिए छोटी सी Linked List बनाई मैंने, ये रहा हेड और ये रहा आपका लास्ट, ठीक है। सो हेड हमारा अब नया लास्ट होगा, तो new last will be head. तो मैंने पहले इसमें स्टोर कर लिया, एक वेरिएबल लिया टेम्प, इसमें मैंने क्या किया, फर्स्ट को या हेड को जो भी है इसको फर्स्ट नाम दे देते हैं, फर्स्ट को मैंने स्टोर कर लिया। अब इस टेम्प को मैंने फर्स्ट में स्टोर किया, इस टेम्प को मैंने इसलिए लिया है सो that first को मेंटेन रखूं मैं, फर्स्ट मेरा जो है कहीं और ना जाए। पी टेम्प में पी फर्स्ट ले लिया, यानी पी टेम्प में मैंने इसको ले लिया फर्स्ट नोड को। उसके बाद मैंने क्या किया, फर्स्ट को फिर से फर्स्ट टू नेक्स्ट यहाँ पे ले गए, यानी अब मैंने फर्स्ट में यहाँ डाल दिया, तो फर्स्ट को मूव भी कर दिया, तो मेरा नया फर्स्ट ये हो गया और ये टेम्प में मैंने ले लिया क्योंकि इसको मुझे यहाँ मूव करना है, राइट। अब मैंने क्या किया, पी टेम्प के पी नेक्स्ट, पी टेम्प यानी इसका जो नेक्स्ट है इसको मैंने लिया है पी टेम्प में, इस वाले को, तो इसके नेक्स्ट में मैंने क्या डाला है, लास्ट का नेक्स्ट डाल दिया। लास्ट के नेक्स्ट में क्या है, नल है, तो यहाँ पे आकर के ये लास्ट के नेक्स्ट में जो कुछ था टेम्प में, टेम्प के नेक्स्ट में नल आ गया अब, क्योंकि लास्ट के नेक्स्ट में नल था जो कि मैंने कॉपी कर दिया किस में, टेम्प के नेक्स्ट में। और उसके बाद मैंने लास्ट का नेक्स्ट, अगले लाइन में अगर आप देखेंगे, in the next line you can see like, uh, in the p last to next I have, uh, I have given the address of p temp. So मैंने पहले क्या किया, टेम्प के, uh, नेक्स्ट में लास्ट का नेक्स्ट यानी नल डाला, उसके बाद लास्ट के नेक्स्ट में मैंने टेम्प को पॉइंट करा दिया। सो this way ये मेरा मेंटेन हो गया। अब यही चीज मैं बाकी की नोड्स के साथ करूंगा जो मैंने पहले आपको बताया हुआ है। तो इस नोड को यहाँ पे आप चिपकाऊंगा, उसके बाद लास्ट के नेक्स्ट में इसको चिपकाऊंगा। लास्ट में जब फर्स्ट और नेक्स्ट दोनों बराबर हो जाएंगे, जब फर्स्ट और लास्ट दोनों बराबर हो जाएंगे, तब इस लूप को मैंने रोक दिया है, ब्रेक कर दिया है, ये ब्रेक हो जाएगा अपने आप। और लास्ट में मैंने क्या किया है, पी लास्ट को पॉइंट करा दिया है पी न्यू लास्ट से, जो कि स्टार्टिंग में ही हमने सेव कर लिया था।
ठीक है, जो फर्स्ट पॉइंटर, जो पहला नोड था उसका जो पॉइंटर था उसको मैंने पहले ही पी न्यू लास्ट में ले रखा था, तो उस पी, पी न्यू लास्ट को मैंने पी लास्ट में पॉइंट करा दिया। अब इससे क्या होगा, अब ये, जो है पूरी की पूरी लिस्ट हमारी मेंटेन हो गई। वही जो स्टार्टिंग मैंने बताया था, ये वाला जो एग्जांपल लिया था six five four three two one वाला, लास्ट में उठा के फर्स्ट जब लास्ट के बराबर हो गया तो लास्ट को इस जो फर्स्ट वाली नोड थी हमारी, पहले यही तो फर्स्ट थी, इसी को नो, हाँ, इसी को हमने यहाँ पे सेव कर लिया है पी न्यू लास्ट में पी फर्स्ट, राइट, इसी को मैंने पॉइंट करा दिया लास्ट में। तो अब जो लास्ट है वो पी न्यू लास्ट यानी फर्स्ट वाली नोड अब लास्ट बन गई और लास्ट वाली नोड अब ऑलरेडी फर्स्ट बन चुकी है, बिकॉज हम ट्रावर्स करते करते लास्ट वाली नोड पे फर्स्ट मूव करते करते फर्स्ट तक पहुंच चुके हैं, लास्ट तक पहुंच चुके हैं और उसको फर्स्ट अब बना चुके हैं बेसिकली इस स्टेटमेंट के through. So this is the logic, right. अब हम देखते हैं इसको चला करके, जैसे हमने यहाँ पे लिया है ten, thirty, twenty, sixty, fifty, seventy, यहाँ पर हम क्या करेंगे, रिवर्स Linked List चलाएंगे, रिवर्स लिस्ट। यहाँ पर हमने एक कोड चलाया। अब इसके बाद क्या होगा, जैसे ही रिवर्स होगी तो पूरा का पूरा ये रिवर्स ऑर्डर में ये पूरी की पूरी Linked List को डिस्प्ले करेगा। So let's run it. So अगर आप इसको देखेंगे तो 70, 50, 60, 20, 30, 10 आप देख रहे होंगे पूरा का पूरा रिवर्स किया जा चुका है। एक बार और रिवर्स कर देते हैं। जब दोबारा रिवर्स करेंगे तो क्या होगा, दोबारा रिवर्स करने पे वापस ये लिस्ट क्या हो जाएगी, सीधी हो जाएगी, यानी कि ये वापस यही प्रिंट करेगी 10, 30 इसी सीक्वेंस में। So let's see, okay, so 10, 30, 20, 60, 50, 70 आप ये देख सकते हैं यहाँ पर आपकी ये Linked List वापस सीधी होकर आपको दिखाई दे रही है ट्रावर्स फंक्शन के through, right. So I hope आपको ये समझ में आया होगा एंड इट्स वेरी इजी। आप और भी तरीके खोज सकते हैं किस तरीके से Linked List को रिवर्स किया जा सकता है, बट uh, आप uh, खुद से भी कोशिश कीजिए लॉजिक uh, लिखने की, बिकॉज ये तो मैंने फॉर अ रेफरेंस आपको शेयर कर देना है। कमेंट, जो पहला कमेंट होगा इस वीडियो पे, uh, वहाँ पे आपको ये कोड दिख जाएगा। बट आई वुड सजेस्ट कि आप जो है इसको केवल एक रेफरेंस की तरह लीजिए कि हाँ this was one of the way जैसे कि मैंने इसको किया था। बट इसके अलावा भी अगर आप कोई और बेहतर तरीका खोज सकते हैं जहाँ पे एक आध पॉइंटर आप कम कर सकते हैं, यूज कर एक बिना पॉइंट, बिना किसी नए पॉइंटर को यूज किए, या फिर कम से कम लाइक यहाँ पे पी टेन पी लास्ट दो मैंने यूज किए हैं, क्या पता एक पॉइंटर से ही काम बन रहा हो। सो, इस तरीके की चीजें भी आप ट्राई करके देख सकते हैं, या फिर कोई और बेटर मेथड हो उसको भी आप ट्राई करके देख सकते हैं। इसका रन टाइम आप देख सकते हैं कितना इसका रन टाइम है और आपके अपने एल्गोरिथम का क्या रन टाइम होता है, right. So this is the way you learn the data structures, और यही है वो लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग जो आपको बनानी होती है, राइट। सो इसी के साथ आज का ये वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। आई होप कि आपको ये अच्छा लगा होगा और आप इस मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे।
Linked list का जो एक आखिरी टॉपिक बचा है, how to find a loop in the link list, कि Linked List में कोई लूप है या नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि रिकर्सिव Linked List हो गई है, वापस किसी दूसरे नोड को पॉइंट कर रही है rather than pointing to next, right. So ये चीज़ हम करके देखेंगे। ओके, सो वही लास्ट टॉपिक होगा। अदरवाइज इसमें अगर प्रैक्टिस करने बैठे हैं तो Linked List में बहुत सी चीज़ें आती हैं, बट I don't want कि हाँ आप वो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर वो पढ़ाने बैठूँ, uh, वो सारी चीज़ें कराने बैठूँ। बेसिकली हमारा मेन कॉन्स मेन आइडिया है कि हम डेटा स्ट्रक्चर का जो कोर्स है वो कंप्लीट करें यहाँ पर। उसके बाद हम uh, यहाँ पर बहुत से जो एग्जाम्पल्स हैं Linked List के हों, चाहे जो फेमस प्रॉब्लम्स आती रहती हैं मार्केट में नई नई, हम उनको डिस्कस कर सकते हैं, राइट। सो आई होप कि आपको ये वीडियो लाइक करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी and you would like it, and I will share this code. So till the next video, have a nice day and bye bye.